IPL 2019 Indian Premier League Delhi Capitals vs Sunrisers Hyderabad DC vs SRH Indian Premier League के 12वें सीजन में गुरुवार 4 अप्रैल को सनराइजर्स हैदराबाद ने दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ जीत दर्ज की। सनराइजर्स हैदराबाद अनुभवी स्पिनर मोहम्मद नबी ने दिल्ली कैपिटल्स पर पाँच विकेट की जीत के बाद कहा कि टीम में उनकी भूमिका रन रेट पर अंकुश लगाकर दबाव बनाने वाले गेंदबाज की है। नबी ने शानदार गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में इक्कीस रन पर दो विकेट चटकाए, जिससे दिल्ली कैपिटल्स की टीम आठ विकेट पर एक सौ उनतीस रन ही बना सकी। सनराइजर्स हैदराबाद और अफगानिस्तान की टीम में भूमिका पर नबी ने कहा कि वो रन रेट पर अंकुश लगाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि दबाव बने और अन्य गेंदबाज विकेट हासिल कर सके। नबी ने सनराइजर्स हैदराबाद की पांच विकेट की जीत के बाद कहा, मेरी यही रणनीति रहती है कि राशिद और मुजीब विकेट चटकाने वाले गेंदबाज हैं, तो मैं रन रेट पर अंकुश लगाऊं। राष्ट्रीय टीम में मुझे दस ओवर के बाद ही गेंद मिलती है, इसलिए कोशिश करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा खाली गेंद करूं। इससे टीम को फायदा होगा क्योंकि खाली गेंद से बल्लेबाज पर दबाव बनेगा और दूसरे छोर से राशिद विकेट लेने में सफल रहेगा। हमारी यही योजना होती है। नबी ने कहा कि मैच के दौरान उन्होंने कुछ भी अलग करने की कोशिश नहीं की और अपना स्वाभाविक खेल दिखाया। उन्होंने कहा, मैच के दौरान मैंने कुछ भी अलग करने की कोशिश नहीं की, अपना स्वाभाविक खेल खेला, बस हालात अलग थे। हम इससे जल्दी सामंजस्य बैठाने में सफल रहे। पिछले मैच में हमने 200 रन के आसपास का स्कोर बनाया था। हम हालात से जितना जल्दी संभव हो सामंजस्य बैठाने की कोशिश करते हैं। अफगानिस्तान टीम के नबी के साथ ही राशिद खान और मुजीबुर रहमान ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश और इंग्लैंड में टी बीस ब्लास्ट में खेल चुके हैं और इस ऑफ स्पिनर ने कहा कि आगामी विश्व कप में यह अनुभवी काफी अहम साबित हो सकता है। IPL 2019 DC vs SRH Delhi Capitals की हार के बाद भटके रिकी पोंटिंग, जानिए क्या कुछ कहा। IPL 2019 RCB vs KKR, जाने दोनों टीमों का संभावित प्लेइंग she और मैच स्टेट्स। टी बीस ब्लास्ट खेलने का मकसद विश्व कप था, नबी ने कहा। राशिद खान, मुजीबुर रहमान और मैं ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश लीग में खेल चुके हैं और हालात से सामंजस्य बैठाने में सफल रहे। आपको जल्दी ही हालात से सामंजस्य बैठाना होता है। ऑस्ट्रेलिया में गेंद काफी टर्न नहीं होती, लेकिन उछाल मिलता है। उन्होंने कहा, पिछले साल भी हम टी बीस ब्लास्ट खेले इंग्लैंड में, इसी वजह से वहां खेले कि विश्व कप का आयोजन वहीं होना है। अच्छी गेंदबाजी भी की और अंदाजा भी लगा कि वहां पिच कैसी होने वाली है। इसी अनुभवी से हम विश्व कप में भी अच्छा प्रदर्शन करने की कोशिश करेंगे। हमारे में जितनी प्रतिभा है हम टीम के लिए उसका 110-120% देंगे। नबी ने हैदराबाद की टीम में खेलने के अधिक मौके नहीं मिलते, लेकिन उन्होंने कहा कि वह अपने मौकों के लिए इंतजार करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा, पिछले तीन साल से एक साथ खेल रहे हैं, इसलिए संयोजन खुद ही बन चुका है। हम मौके का इंतजार करते हैं और जब भी मैच में मौका मिलता है तो हम एक सौ दस।
प्रतिशत देते हैं। नबी ने कहा कि एक गेंदबाज के रूप में सफलता हासिल करने के लिए बल्लेबाज का दिमाग पढ़ना काफी अहम है। उन्होंने कहा, बल्लेबाज के दिमाग को पढ़ना काफी जरूरी होता है। बल्लेबाज क्या कर रहा है यह जानना काफी जरूरी है। अगर बल्लेबाज शॉट खेलने की कोशिश करता है तो आप बार बार एक ही गेंद नहीं फेंकोगे जिसका वह इंतजार कर रहा है, इसलिए खास हैं राशिद खान। नबी ने कहा कि वो मैच के दौरान कभी कभी स्टार लेग स्पिनर राशिद को भी सलाह देते हैं। उन्होंने कहा, कभी कभी मैच के दौरान आप वैसी वेरिएशन नहीं कर पाते जैसी चाहते हो, कभी कभी आप उतनी एकाग्रता नहीं ला पाते। जब हम राष्ट्रीय टीम या किसी अन्य टीम में एक साथ खेलते हैं तो कभी कभी समझाना पड़ता है कि बल्लेबाज क्या करना चाहता है, आपको कैसी फील्डिंग रखनी चाहिए। अगर आप ज्यादा खाली गेंद फेंकोगे तो बल्लेबाज गलती करेगा, लेकिन अगर आप विकेट के पीछे भागोगे तो आपके खिलाफ रन बनेंगे। इसी बारे में ज्यादा चर्चा होती है। राशिद की तारीफ करते हुए नबी ने कहा, राशिद अलग तरह का स्पिनर है, वह बाकी लेग स्पिनरों से अलग है, वह हवा में तेज है और उसकी गुगली आसानी से समझ नहीं आती।